जय हिंद दोस्तों, जय हिंद बच्चों, कैसे हैं आप सब। आप सबका बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel Set Shivam Education पर। तो दोस्तों, आज की वीडियो क्लास में हम देखने वाले हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर 2022। ये जो पेपर है वो 7 जुलाई 2022 को हुआ था। बीए फर्स्ट ईयर का ये पेपर है, रेगुलर वाले विद्यार्थियों का, ठीक है। बीए फर्स्ट ईयर रेगुलर वाले विद्यार्थियों का ये क्वेश्चन पेपर है। लेकिन ये जो क्वेश्चन पेपर है वो बीए फर्स्ट ईयर जो नॉन कॉलेज वाले विद्यार्थी हैं उनके लिए भी उपयोगी रहने वाला है। बीएससी बीकॉम वाले बच्चों के लिए भी ये जो है प्रश्न पत्र उपयोगी रहने वाला है, क्योंकि सिलेबस तो सेम ही है, पेपर ही तो अलग अलग होते हैं, ठीक है दोस्तों। यूनिवर्सिटी हमारी रहेगी msbu, सब जानते हैं, महाराजा सूरजमल ब्रज यूनिवर्सिटी। सब्जेक्ट रहने वाली है General English, ठीक है, यानी कंपलसरी इंग्लिश। तो आइए बात करते हैं अपने पहले क्वेश्चन की तरफ दोस्तों। देखो, पहले क्वेश्चन में क्या है, आपसे 5 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, जैसे कि सिनोनिम्स, एंटोनिम्स, वन वर्ड, ठीक है, और जो है फ्रेजल वर्ब्स। इसमें 4 ही क्वेश्चन पूछे हैं, वैसे 5 हैं, ठीक है। होमोनिम्स भी जो है पूछे जाते हैं। तो इस तरह से ये जो मामला है वो है। तो देखिए, सिनोनिम्स बहुत सरल सरल सिनोनिम्स हैं। जैसे फॉर्च्यून का अर्थ होता है भाग्य, तो इसका हो जाएगा लक, LUCK। Second हमारा वर्ड है हैप्पी, हैप्पी का हो जाएगा गे, GAY गे, या ग्लैड, GLAD दोस्तों, ठीक है। तो थर्ड है हमारा डिस्टेंट मीन्स फार, दूर, ठीक है। एंगर मीन्स क्रोध, रेज इसका हो जाएगा RAGE, या फ्यूरी भी उसे कह सकते हैं। और है ऑप्टिमिस्टिक, ऑप्टिमिस्टिक मतलब होता है आशावादी, तो होपफुल, होपफुल। अब बात करते हैं एंटोनिम्स की। देखो, डार्क का लाइट हो जाएगा, सैड का हैप्पी हो जाएगा, ठीक है, और राइट का रॉन्ग हो जाएगा, एविल का गुडनेस हो जाएगा, और पीस का शांति, नॉइज हो जाएगा, नॉइज यानी शोर शराबा, ठीक है दोस्तों। बात करते हैं वन वर्ड की। वन वर्ड आपके में जो है पूछे गए थे। A system of government by the whole population, ठीक है, तो उसे कहेंगे जो है डेमोक्रेसी, ठीक है, लोकतंत्र। A place where Orphans live, तो उसे कहेंगे ऑर्फनेज, ठीक है, अनाथालय। थर्ड है life history written by someone else, someone else आया है, बायोग्राफी हो जाएगा। A person who does not believe in God, तो वो क्या हो जाएगा? अथीस्ट हो जाएगा, अथीस्ट। और फिफ्थ है a school boy who frequently escapes classes, तो उसका हो जाएगा ट्रूएंट, TRUANT, ठीक है, ट्रूएंट उसका हो जाएगा। नेक्स्ट है फ्रेजल वर्ब्स, फ्रेजल वर्ब्स, तो इनका जो है आपको वाक्यों में प्रयोग करना है, हिंदी अर्थ में आपको बता रहा हूँ। Give up, give up means होता है त्याग देना, आस्क फॉर मीन्स मांगना, कैरी ऑन मीन्स जारी रखना, कम अक्रॉस मीन्स संयोगवश मिलना, और पुट फॉरवर्ड, पुट फॉरवर्ड का मतलब होता है कोई विचार या फिर नाम या फिर कोई योजना, प्लान, उसको रखना, ठीक है, कोई विचार रखना, कोई प्लान रखना, ठीक है, इनका आपको वाक्यों में प्रयोग करना है, ठीक है। ये आपके 5 हैं और 4 क्वेश्चन हैं, 20 मार्क्स का आपका जो है ये क्वेश्चन रहने वाला है। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। फिर आएगा जो पैसेज है, ठीक है, ये आपका सीन पैसेज होता है जो कि आपकी किताब में चैप्टर्स हैं उनमें से ही आपको जो है एक पैसेज दिया जाता है। तो पूरा पैसेज आप पढ़ लीजिएगा, read the following passage and answer the following questions, ठीक है। तो ये आप पूरा जो है पढ़ सकते हैं। The prizes are administrated by, फिर ये क्वेश्चंस हैं। What does this passage mainly discuss, ठीक है, और why are the prizes named for Alfred Bernhard Nobel, ठीक है। नेक्स्ट है how often are the Nobel prizes awarded, और इस तरह से give antonyms of the following words, ये आपको पैसेज में से ही छाट कर लिखने होते हैं। और एक क्वेश्चन यहाँ पे पूछा है कि अयोध्या टेम्पल पर पैराग्राफ लिखिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो आपका फोर्थ के 5 क्वेश्चंस के आंसर देने हैं कोई भी, और 4 to 5 lines में, ठीक है, यानी शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस हैं। और ये जो आपके चैप्टर दे रखे हैं किताब में उन्हीं में से ये जो क्वेश्चंस हैं वो हैं। तो नेक्स्ट, गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम देखने वाले हैं BSc BCom का 2022 का previous year question paper. Okay दोस्तों, ये जो क्वेश्चन पेपर है वो MSBU university का है, ठीक है दोस्तों।
आज हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर देखेंगे General English सब्जेक्ट का। ये एक कंपलसरी सब्जेक्ट है। BA first year, BSc first year, BCom first year, इन सभी क्लासेस के लिए ये वीडियो जो है वो उपयोगी रहने वाली है। अब बात करते हैं आज के क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की, जो कि है attempt any four questions, give the synonyms of the following words. First word है दोस्तों एसेंट। एसेंट का मतलब होता है अनुमति या स्वीकृति। तो इसका जो वो हो जाएगा क्या सिनोनिम, वो हो जाएगा एक्सेप्टेंस। ठीक है दोस्तों। सेकंड वर्ड है हमारा सीज। तो सीज मतलब आप जानते हो किसी भी दुकान को सीज कर देना, जैसे कोरोना में बहुत दुकानों को सीज कर दिया गया यदि वो नियम के विरुद्ध खुल रही थी तो। सीज का मतलब होता है स्टॉप, एंड या क्विट। ठीक है दोस्तों। ये नेक्स्ट वर्ड है हमारा विजडम। विजडम मीन्स बुद्धि। तो इसका वो हो जाएगा सिनोनिम सेगेसिटी। क्या हो जाएगा दोस्तों? सेगेसिटी। नेक्स्ट बात करते हैं सैवेज। सैवेज मीन्स होता है जंगली या फिर बर्बर। तो सैवेज का सिनोनिम हो जाएगा बारबेरियन, BARBARIAN। Next बात करते हैं क्यूरियस। क्यूरियस मीन्स जिज्ञासु। ठीक है, तो इसका सिनोनिम हो जाएगा इंटरेस्टेड, यानी रुचि रखने वाला। ये इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। नेक्स्ट बात करते हैं एंटोनिम्स की। एंटोनिम्स यानी अपोजिट वर्ड्स। एंटोनिम्स यानी अपोजिट वर्ड्स। तो फर्स्ट वर्ड है हमारा हम्बल। हम्बल मीन्स विनम्र। तो इसका विलोम शब्द हो जाएगा प्राउड। प्राउड मीन्स अहंकारी, घमंडी। नेक्स्ट शब्द है इग्नोरेंस। इग्नोरेंस मीन्स होता है अज्ञानता। ठीक है, तो इसका जो एंटोनिम है वो हो जाएगा एनलाइटमेंट। एनलाइटमेंट या फिर उसको आप नॉलेज भी कह सकते हो, नॉलेज। नेक्स्ट वर्ड है हमारा माइजर। माइजर का अर्थ होता है कंजूस और इसका अपोजिट वर्ड हो जाएगा स्पेंड थ्रिफ्ट। क्या हो जाएगा? स्पेंड थ्रिफ्ट। ठीक है दोस्तों, यानी कि अतिव्ययी। ठीक है, ज़्यादा खर्च करने वाला। नेक्स्ट बात करते हैं सिंपैथी। सिंपैथी यानी सहानुभूति रखना और इसका अपोजिट वर्ड हो जाएगा इनडिफरेंस। क्या हो जाएगा दोस्तों? इनडिफरेंस यानी कि नेगलेक्ट, इनडिफरेंस। और हॉस्टिलिटी, हॉस्टिलिटी का मतलब होता है दोस्तों द्वेष भाव रखना, ठीक है। तो एक तरफ तो व्यक्ति सहानुभूति रख रहा है, दूसरी तरफ व्यक्ति द्वेष भाव रख रहा है या फिर उपेक्षा कर रहा है, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं ट्रम्प। ट्रम्प मीन्स विजय, तो विक्ट्री। इसका अपोजिट वर्ड हो जाएगा फेल या फिर डिफीट, या फिर डिफीट। नेक्स्ट बात करते हैं, तीसरा क्वेश्चन है हमारा राइट the homonyms. Homonyms का मतलब होता है सेम साउंड वाले शब्द, ठीक है। जैसे पहला है डुअल। डुअल का अर्थ होता है दोहरा, तो इसका होमोनिम हो जाएगा ये DUEL, dual. Dual का अर्थ होता है दोस्तों इसका द्वंद्व युद्ध या मल्ल युद्ध। नेक्स्ट शब्द है हमारा एल्यूजन। एल्यूजन का अर्थ होता है इशारा या संकेत, तो इसका जो होमोनिम है वो हो जाएगा इल्यूजन। क्या हो जाएगा? इल्यूजन। इल्यूजन का मतलब होता है भ्रम या भ्रांति। नेक्स्ट है हमारा क्रैश। प्लेन क्रैश हो गया तो इसका हो जाएगा क्रश या क्लैश, CLASH, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट बात करते हैं फर्दर। फर्दर मीन्स आगे, तो इसकी स्पेलिंग देख लो आप, स्पेलिंग का ही खेल है। और नेक्स्ट है हमारा ड्रॉट, DRAUGHT, जिसका अर्थ होता है प्रारूप या मसौदा। हम किसी भी बिल्डिंग को बनाने से पहले उसका प्रारूप या मसौदा तैयार करते हैं, तो इसका होमोनिम हो जाएगा ड्रॉट। स्पेलिंग देख लीजिए, DROUGHT, drought में सूखा, ठीक है दोस्तों। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, जो है one word. One word, a man who thinks selfishly only of himself, तो उसको कहेंगे दोस्तों ईगोसेंट्रिक। क्या कहेंगे दोस्तों? ईगोसेंट्रिक या ईगोटिस्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा one who imitates the voice comma gestures etcetera of another, तो इसका वो हो जाएगा वन वर्ड मिमिक। मिमिक यानी नकल करना। One who is present everywhere, एक व्यक्ति जो सभी जगह विद्यमान है उसे कहते हैं ओमनी प्रेजेंट। Omni present.
नेक्स्ट है belonging to all parts of the world, इसका हो जाएगा यानी दुनिया के सभी हिस्सों से संबंधित। यूनिवर्सल नहीं होगा, इसका हो जाएगा कॉस्मोपॉलिटन, कॉस्मोपॉलिटन। नेक्स्ट है हमारा साइंस ऑफ गवर्नमेंट, यानी सरकार का विज्ञान, तो उसे कहेंगे पॉलिटिकल साइंस, राजनीति विज्ञान। ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट है आपके फ्रेजल वर्ब्स। ठीक है, phrasal verbs bear up, knock down, cry up, take over, put out. देखो पुट आउट में होता है बुझाना, जैसे please put out the light, यानी लाइट को बुझा दो। टेक ओवर का मतलब होता है पदभार संभालना, पदभार संभालना, जैसे minister took over today, minister ने आज अपना पदभार संभाल लिया। क्राई अप का मतलब होता है प्रशंसा करना, to praise. The old father cried his son up, यानी बूढ़े पिता ने अपने बेटे की तारीफ की। नॉक डाउन, नॉक डाउन का मतलब होता है किसी बिल्डिंग को या किसी कमरे को जानबूझकर ढहा देना या डिस्ट्रॉय कर देना। तो इसका वाक्य प्रयोग हो जाएगा the far wall could be knocked down to make the room bigger, अर्थात नया रूम या बड़ा रूम करने के लिए जो पुराना दीवार थी उसको नॉक डाउन कर दिया गया। एक नेक्स्ट है बियर अप। बियर अप में होता है सहन करना, तो इसका वाक्य प्रयोग हो जाएगा we must bear up until the trouble is over, अर्थात जब तक परेशानी ख़त्म ना हो जाए हमें सहन करना चाहिए।
आज की वीडियो में फ़िलहाल इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।